चतिसगर में सरकारी मारतों के आसपास मुंगा फली के पौधे लगाने का विशेश अभ्यान चलाया गया है। एक सब्जी के अलाबा मुंगा एक आयरवेदिक औजदी भी है। चतिसगर सरकार ने सेहत के लिहाज से उपयोगी पौधों को स्कूल, कौलेज, छात्रवास, आवात्य कौलोनी और शाशकिय कार्यलों में लगाने का फैसला किया है। इसमें भी खासकर मुंगा फली के पौधों को रोपन का अभ्यान चलाए गया है। इस अभ्यान का विधिवत शुभारम करते हुए वनमंडल कोंड़ा गाउं में स्थानिय विधायक और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्षय मोहन मरकाम ने पौधर उपन किया, वनमंडल के DFO, SDO सहित सभी वनकर्मियों ने पौधि लगाया। मुनगा में प्रोटीन की प्रचूर मात्रा होने के कारण इसे सेहत के लिए बेहतरिन आहार समझा जाता है। इसकी फली, फूल, पत्तों की सबजी बनाई जाती है। वहीं इस पेड़ की जड़ भी आईरवेद में आशिदी मानी जाती है। संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से उटमीती तक दखन न्यूद, आप क्या थे? आप देख रहे हैं दखन न्यूद